So hello guys, welcome to Govt.prepdesk. 12th pass candidate के लिए मैं एक बहुत ही औसम जॉब डेट लेके आया हूँ, जहाँ पे वैकेंसी का नंबर जो होने वाला है वो सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस रहने वाला है। और यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Male and female both candidates के लिए ये जॉब बहुत ज़्यादा सुटेबल रहने वाली है। और इस जॉब की सबसे खास बात जो है, यहाँ पे आपको कोई इंटरव्यू नहीं देना, बिना इंटरव्यू के आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। और अब बात करते हैं किसकी तरफ से जॉब नोटिफिकेशन निकल के आ रहा है, तो ये आपका आ रहा है SSC Staff Selection Commission की तरफ से जॉब डेट निकल के आ रहा है, जहाँ पे आपको जॉब दी जा रही है constable executive की पोस्ट पे, जो कि दिल्ली पुलिस में यहाँ पे निकली है। और दिल्ली पुलिस में ज्वाइन होना बहुत ही ज्यादा लोगों का ड्रीम रहता है, बहुत सारे लोग इसकी तैयारी भी करते हैं, बट वो कांस्टेबल, सब इंस्पेक्टर इस टाइप की Jobs की तैयारी करते रहते हैं। इस टाइप की जो स्पेशल रिक्रूटमेंट होती है उस पर वो ध्यान नहीं देते हैं। तो मैं इसीलिए आपके लिए ये वाली जॉब डेट लेके आया हूँ, ताकि कि उन कैंडिडेट को इस टाइप की जॉब भी मिल पाए। सो चलिए अब इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं कि क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस होने वाला है, क्या इसकी डेट्स होने वाली हैं, किन किन स्टेप्स को आप लर्न करके इस वाली जॉब को ले सकते हो। तो इन सारी चीज़ों को जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और आप कीजिए इस वीडियो को लाइक, और इसी के साथ आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो वेलकम बैक गाइस, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा चलते हैं इसकी स्क्रीन के ऊपर। जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ है आपका SSC का आपको लोगो देखने को मिल जाएगा, Staff Selection Commission. जितने भी आपके हमारे यहाँ पे इंपॉर्टेंट एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो दिल्ली पुलिस का हो गया, चाहे वो SSC CHSL हो गया, CGL हो गया, MTS हो गया, इस टाइप के सारे एग्जाम्स को हमारे SSC कंडक्ट करवाते हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यहाँ पे constable executive की पोस्ट है, मेल एंड फीमेल बोथ इस जॉब को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। दिल्ली पुलिस में जॉब आपकी निकली है। अब यहाँ पे बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, तो एक सितंबर दो हज़ार तेईस से इसके फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो चुके हैं और लास्ट डेट इसकी रहने वाली है तीस सितंबर दो हज़ार तेईस। I know मैं यहाँ पे इस बार थोड़ा सा लेट हो चुका हूँ, बहुत सारी इंपॉर्टेंट और खास अपडेट ऐसी थी जो मैं आपके लिए लेके आ रहा था, तो इसलिए मेरे से ये वाली अपडेट मिस हो गई। तो जो भी कैंडिडेट इस जॉब के लिए इंटरेस्टेड है वो जैसे इस वीडियो को देखता है वो तुरंत जाके इसके फॉर्म को अप्लाई करे, क्योंकि ज़्यादा टाइम बचा नहीं है। SSC की वेबसाइट लास्ट टू डेज में बहुत ही ज़्यादा बिजी होती है और बहुत ज़्यादा लोगों के फॉर्म यहाँ पे फिल नहीं हो पाते हैं। सो अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड हो तो जैसे इस वीडियो को पूरा देखने के बाद इसका फॉर्म जरूर अप्लाई करना। इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे in total number of vacancies आप यहाँ पे देख सकते हैं सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस यहाँ पे इन टोटल वैकेंसीज है और यहाँ पे इनको डिस्ट्रीब्यूट भी किया हुआ है कैटेगरी वाइज, जैसा आप देख सकते हो। जनरल वालों के लिए यहाँ पे चार हज़ार पाँच सौ पचपन वैकेंसीज है, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए आठ सौ दस, ओबीसी वालों के लिए चार सौ उनतीस, एससी वालों के लिए तेरह सौ एक और एसटी वालों के लिए चार सौ बावन वैकेंसीज यहाँ पे निकली हुई है। इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे आपको कि पे आउट कितना मिलेगा, तो यहाँ पे पे आउट जस्ट इसके यहाँ पे ऊपर ही दिया हुआ है। यहाँ पे आपको जो पे स्केल रहने वाला है इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर यहाँ पे आपकी salary sixty nine thousand hundred rupees तक यहाँ पे आपकी सैलरी होने वाली है। इक्कीस हज़ार सात सौ आपका यहाँ पे बेसिक पे है, जैसी आपकी ज्वाइनिंग होगी तो सिक्सटी नाइन थाउजेंड तो आपकी सैलरी नहीं होगी, ट्वेंटी वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड आपका बेसिक पे। इसके अलावा आप यहाँ पे गवर्नमेंट की जॉब ले रहे हो तो इसके अलावा आपको जो अलाउंसेज मिलते हैं उन सबको एड ऑन करके यहाँ पे आपकी जो पर मंथ की सैलरी बन जाएगी वो थर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ होगी, और जो कि बहुत ही अच्छी सैलरी है फ्रेशर कैंडिडेट के लिए। और ट्वेल्थ के जस्ट बाद अगर उनको जॉब मिल जाती है तो बहुत ही अच्छी सैलरी है। इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे एज लिमिट की, तो एटीन टू ट्वेंटी फाइव यहाँ पे आपकी एज लिमिट होनी चाहिए और अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हो तो यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा इलेक्शन देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं यहाँ पे क्वालिफिकेशन की, तो क्वालिफिकेशन आपकी यहाँ पे 12th pass होनी चाहिए।
इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे फीस की, तो यहाँ पे आपकी फीस रखी गई है हंड्रेड रुपीज़। जिन लोगों ने पहले SSC के फॉर्म्स भरे उन लोगों को पता होगा SSC की फॉर्म की फीस हंड्रेड रुपीज़ होती है। और अगर आप एस टी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको तो आपके लिए वो वाला फॉर्म फ्री होता है। अब बात करते हैं यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट इसके सिलेक्शन प्रोसेस की। फॉर्म अप्लाई करने से लेकर सिलेक्शन लेने तक आपको किन किन स्टेजेस से गुजरना पड़ेगा उसकी। इसका सिलेक्शन प्रोसेस मेरा थ्री स्टेजेस में रखा गया। फर्स्ट में आपका एग्जाम होगा, सेकंड में आपका फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट होगा, क्योंकि दिल्ली पुलिस है तो आपको यहाँ पे फिजिकली चेक किया जाएगा कि कितने आप यहाँ पे स्ट्रांग हो। उसके बाद आपका यहाँ पे फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा और इसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा। इन सारी चीजों के बाद ही यहाँ पे आपका सिलेक्शन हो पाएगा। और जिसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपका यहाँ पे एग्जाम। एग्जाम के बेसिस पे यहाँ पे आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी। आपकी जो फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट और फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट है ये जस्ट रैंक क्वालिफाइंग नेचर है, इसके कोई भी एक्स्ट्रा एड ऑन आपको नहीं मिलेंगे। बट यहाँ पे आपकी जो मेरिट बनेगी वो आपके एग्जाम के बेसिस पे बनेगी। तो चलिए अब यहाँ पे उसको डिस्कस कर लेते हैं। इसके एग्जाम्स को चार सेक्शन में डिवाइड किया हुआ है, जिसमें से फर्स्ट सब्जेक्ट आपका होने वाला है general knowledge and current affairs, second subject आपका होने वाला है रीजनिंग, थर्ड सब्जेक्ट आपका होने वाला है न्यूमेरिकल एबिलिटी और फोर्थ सब्जेक्ट आपका यहाँ पे होने वाला है computer fundamentals, M S Excel, M S Word, communication, internet, web browser, ये सब चीज़ें आपको आती ही नहीं आती है, ये इसी टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे रहने वाले हैं। हंड्रेड मार्क्स का आपका एग्जाम होएगा, हंड्रेड क्वेश्चन यहाँ पे आपको मिलेंगे और यहाँ पे इन टोटल आपके नाइन्टी मिनट ड्यूरेशन होगी इस एग्जाम को करने के लिए। जैसे आप इसको क्रॉस कर लेते हो तो आप पहुंचोगे इनके फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट में। आपको फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट के लिए यहाँ पे बुलाया जाएगा, जहाँ पे मेल कैंडिडेट्स के लिए सिक्सटीन हंड्रेड मीटर की यहाँ पे रेस होगी सिक्स मिनट्स में, लॉन्ग जंप उनसे करवाई जाएगी फोर्टीन फीट की और यहाँ पे आपसे थ्री बाय नाइन फीट की यहाँ पे आपसे हाई जंप करवाई जाएगी। इसके अलावा यहाँ पे एज वाइज यहाँ पे चीजों को दिया हुआ है, थ्री टू फोर्टी ईयर्स वालों के लिए यहाँ पे सेवन मिनट्स मिलेंगे, सिक्स हंड्रेड मीटर रेस में थर्टीन फीट लॉन्ग जंप और थ्री बाय सिक्स यहाँ पे हाई जंप। और जो अबव फोर्टी ईयर्स के होंगे, जो यहाँ पे इसको अप्लाई कर रहे होंगे, उनके लिए एट मिनट्स होंगे सिक्सटीन मीटर रेस के लिए, ट्वेल्व फीट की यहाँ पे लॉन्ग जंप रहेगी और हाई जंप यहाँ पे थ्री बाय थ्री की रहेगी। इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट के लिए मेल वालों के लिए, तो यहाँ पे उनकी हाइट होनी चाहिए वन सेवेंटी सेंटीमीटर और जो आपके हिल्स एरिया से बिलोंग करते हैं, जैसे कि आपका गोरखास, डोगराज, मराठास, इन सब एरिया से जो बिलोंग करते हैं, आपका त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, असम, हिमाचल प्रदेश, उनको फाइव सेंटीमीटर का यहाँ पे रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप एस टी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो भी यहाँ पे आपको फाइव सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे चेस्ट की, तो यहाँ पे आपकी चेस्ट होनी चाहिए इक्यासी सेंटीमीटर और एक्सपेंडेबल आपकी जो चेस्ट रहेगी वो अप टू 85 सेंटीमीटर रहेगी। इसके अलावा फाइव सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा जो हिल्स एरिया से आते हैं, फाइव सेंटीमीटर का उनके लिए जो एस टी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा बात करते हैं फीमेल कैटेगरी वालों के लिए किस टाइप का यहाँ पे टेस्ट होने वाला, तो उनकी सिक्सटीन हंड्रेड मीटर की रेस होगी इन एट मिनट्स में, लॉन्ग जंप होगी टेन फीट की और हाई जंप होगी यहाँ पे थ्री फीट की। इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे हाइट की, तो यहाँ पे उनकी हाइट रहनी चाहिए वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर और जो हिल्स एरिया से बिलोंग करते हैं उनको टू सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। प्लस यहाँ पे जो एस टी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनको यहाँ पे टू सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। इन सब के बाद आपका यहाँ पे मेडिकल टेस्ट भी होगा, जिसमें मेडिकली आपको यहाँ पे चेक किया जाएगा कि आपकी आई साइट यहाँ पे कितनी तेज है, आपकी सुनने की शक्ति कितनी तेज है, आपकी रिफ्लेक्सेस कितनी तेज है, ये सारी चीजें यहाँ पे आपकी चेक की जाएंगी। और इन सारी चीजों को डन करने के बाद आपकी एक मेरिट लिस्ट बनेगी कैटेगरी वाइज और उस मेरिट के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको यहाँ पे सिलेक्शन दिया जाएगा।
सिलेक्शन होने के बाद जो आपकी सैलरी होगी वो थर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ तक रहेगी। और इसके अलावा बात कर लेते हैं यहाँ पे इसके फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जैसे आप क्लिक करोगे आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर रीडायरेक्ट हो जाओगे और वहाँ पे जाके इसके फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। और इनकेस अगर आपको इसके फॉर्म फिलअप के रिगार्डिंग कोई डाउट आता है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और मुझे जल्दी से जल्दी भर भर के कमेंट करें ताकि मैं नेक्स्ट डे इसकी वीडियो आपके लिए लेके आ जाऊँ, क्योंकि इसकी लास्ट डेट बहुत ही ज़्यादा नियर बाय है। तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स अगर क्रिएट होती हैं तो आप मुझे वो प्रॉब्लम्स भी लिख सकते हैं, मैं उन प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा। सो ये था गाइस constable executive का पूरा नोटिफिकेशन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, अपना फीडबैक हमारे साथ जरूर शेयर करें और मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सरकारी जॉब अपडेट के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.